एक बार भगवान विश्णुजी शेशनात पर बेठे बेठे बोर हो गे और उन्होंने धर्ती पर घुमने का विचार मन मैं किया। वेसे भी कई साल बीत गए थे धर्ती पर आये और वह अपनी यात्रा की तेयारी में लग गए। स्वामी को तेयार होता देख कर लक्ष्मी माने पुछा। आज सुभ सुभ कहा जाने की तेयारी हो रही है। विश्णुजी ने कहा है लक्ष्मी मैं धर्ती लोग पर घुमने जा रहा हूं तो कुछ सोच कर लक्ष्मी माने कहा। हे देव क्या मैं भी आपके साथ चल सकती हूँ। भगवान विश्नु ने दो पल सोचा फिर कहा एक शर्त पर तुम मेरे साथ चल सकती हो तुम धर्ती पर पहुँच कर उत्तर दिशा की और बिल्कुल मत देखना। इसके साथ ही माता लक्ष्मी ने हा कहके अपनी मनवाली। रात बरसात होकर हटी थी, चारो और हर्याली ही हर्याली थी, उस समय चारो और बहुत शांती थी, और धर्ती बहुत ही सुन्दर दिख रही थी, और मा लक्ष्मी मंत्र मुग्ध होकर धर्ती को देख रही थी, और भुल गई की पती को क्या वचन देकर आई है। और चारो और देखती हुई कब उत्तर दिशा की और देखने लगी पता ही नहीं चला। यह क्या जब मा लक्ष्मी भगवान विश्नु के पास वापिस आई तो भगवान विश्नु की आखों में आसु थे। और भगवान विश्नु ने मा लक्ष्मी को कहा कि कभी भी किसी से बिना पुछे उसका कुछ भी नहीं लेना चाहिए। और साथ ही अपना वचन भी याद मा लक्षमी को अपनी भुल का पता चला तो उन्होंने भगवान विश्णु से इस भुल की माफी मागी तो भगवान विश्णु ने